नमस्कार, आप देख रहे हैं Hind Bharat और मैं हूं आपके साथ अक्षरा आर्या। भारत में Delta Plus variant का खतरा बढ़ गया है। कोरोना की तीसरी लहर से कैसे बचें? कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगले तीन महीनों में तीसरी लहर आ सकती है। अगर ये बात सही साबित होती है तो इससे कैसे बचा जा सकता है? कोरोना की तीसरी लहर से बचने के लिए एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर Randeep Guleria ने बताए हैं तीन मूल मंत्र। देखिए क्या कुछ कहा है डॉक्टर गुलेरिया ने।
Only around 42 plus cases uh, as far as Delta Plus is concerned. So it's difficult to say whether it is causing anything which can really be definitely said that there is uh, something that we need to be worried about. It is a little bit of a concern for us because we don't want to be caught napping and we don't want to have a situation where suddenly the cases increase and we are not able to do anything. Therefore, I think it's very important that we be proactive. We take steps right now. If we see a surge in cases in any area,
Bharat में तीसरी लहर का खतरा मंडराने लगा है। तीसरी लहर से पहले Delta Plus variant के मामले की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है और अब यह आंकड़ा 40 तक पहुंच गया है। देश में अब तक चार राज्यों में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरल और तमिलनाडु में Delta Plus variant ने दस्तक दी है। सरकार के मुताबिक भारत उन देशों में शामिल है जिसमें Delta Plus variant मिला है। कुछ एक्सपर्ट्स अगले डेढ़ दो महीने में तीसरी लहर आने की भविष्यवाणी कर रहे हैं। इसी बीच एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर Randeep Guleria ने तीसरी लहर से बचने के लिए तीन मंत्र बताए हैं। डॉक्टर Randeep Guleria ने बताया है कि तीसरी लहर को रोकना हमारे हाथ में है। अगर हम इसे रोकना चाहते हैं तो हमें दो तीन चीजें जरूर करनी होगी। पहला यह है कि हमें सख्ती से कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करना चाहिए। अगर हम मास्क पहनते हैं, फिजिकल डिस्टेंस का पालन करते हैं, हाथ धोते रहते हैं, भीड़ में जाने से बचते हैं तो कोई भी वेरिएंट फैल नहीं पाएगा। तीसरी लहर काफी खतरनाक साबित हो सकती है, इसलिए हमें अधिक से अधिक सावधानियां बरतने की आवश्यकता है और हमें सख्ती से कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करना चाहिए, जिससे किसी भी वेरिएंट को फैलने से रोका जा सके। फिलहाल के लिए बस इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए Hind Bharat. देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हमारा चैनल Hind Bharat और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।